डिस्कशन है, वो आज फाइनली कंक्लूड हो जाएगा। क्योंकि अपनी हमने लास्ट क्लास में सेक्शन 100 तक बातों को समझ लिया था, कवर कर लिया था। आज हम सेक्शन 101 से शुरू करेंगे और 101 से लेके 105 तक, मतलब 101 से लेके 105 तक जो इसी चैप्टर का पार्ट है, जो इसी बारे में बात करते हैं, उनको फिनिश करेंगे। बहुत छोटे छोटे सेक्शन है, बहुत इजी है, कुछ खास बचा नहीं है। आज नई शुरुआत होगी बच्चे एक चैप्टर की, बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत इंपॉर्टेंट है, अमेंडमेंट के थ्रू लाया गया है। 1994 में आई गेस उसको इंट्रोड्यूस किया गया था हमारे सीआरपीसी में। मैं बात कर रहा हूँ बच्चे चैप्टर सेवन ए की। ये जो चैप्टर है ये बच्चे बात करता है रेसिप्रोकल अरेंजमेंट्स के बारे में, मतलब ऐसी स्थितियों के बारे में जहाँ पे जो हमारे इंडियन कोर्ट्स हैं ऐसे कोर्ट से इंटरेक्शन कर रहे हैं जो हमारे देश से बाहर हैं। तो वो जो सारी चीजें अभी तक हम कर रहे थे आपस में सारे स्टेट्स के एक दूसरे के साथ जो इंटरेक्शन हो रहा था कोर्ट्स का, पर वो विद इन इंडिया हो रहा था। अभी तक हमने अपनी स्थिति को इंडियन बाउंड्रीज के अंदर ही अप्लाई किया था, उसी तक सीमित रखा था। पर इस चैप्टर के अंदर हम थोड़ा सा इंटरनेशनल जाने वाले हैं और उन कॉन्टेक्स्ट से डील करने वाले हैं जहाँ पे जो हमारे इंडियन कोर्ट्स है उनका इंटरेक्शन होगा फॉरेन कोर्ट से। आसान है, कुछ इसमें ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा आपको कॉम्प्लिकेशन है, बहुत सिंपल से है, बस उनको समझते रहना और लिखते रहना। वो तो बच्चे देखो प्रोसीजरल लॉ का तो रूल ही ये है, प्रोसीजरल लॉ को पढ़ने का तरीका ही ये है कि यहाँ पे आपको दिमाग तो बहुत ज्यादा नहीं लगाना है, बस फॉलो करते रहना है साथ साथ कि दिमाग में एक, एक सीक्वेंस बनता रहे। सीक्वेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मेरा आज टारगेट ये है, जितना मैं सोच के आया हूँ, मैं सोच के आया हूँ कि इस वाले चैप्टर का पहले तो 101 से 105 तक तो करेंगे ही चैप्टर 7 का। इस चैप्टर 7ए का कम से कम, कम से कम शुरू के तीन सेक्शंस, जो कि 105A, 105B, 105C। वैसे तो काफी है, एल तक जाता है ये, 105L तक जाता है, पर ये सब तीन सबसे महत्वपूर्ण सेक्शनों में से एक है। तो मैं चाहूँगा कि ये तीन सेक्शन आज कम से कम खत्म हो जाए, बाकी के हम डिस्कशन शुरू करेंगे, और अगर आगे भी पहुँच पाए तो बहुत अच्छा है। पर आज की क्लास में आपकी अप्रोच कैसी होनी चाहिए, पहले तो वो जो भी बातें हमने आज तक सीखी हैं किसके बारे में, जब भी हम किसी डॉक्यूमेंट को या किसी चीज को प्रोड्यूस करवा रहे थे, याद करो कि पिछली चीजों को बच्चे रिवाइज करते रहा करो, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको सेक्शन 91 और 92 के अंदर सम्मन्स का कानून बताया था कि किसी डॉक्यूमेंट को मंगाना है, किसी चीज को मंगाना है, उसकी जरूरत है, आप सम्मन इशू कर सकते हो। और फिर सेक्शन 93 से शुरुआत हो गई थी वारंट्स की,
बस।
और हमने पिछली क्लास में हमने एक बहुत ही यूनिक स्थिति को समझा था, वो था सेक्शन 100, जहाँ पे क्लोज्ड प्लेस के बारे में पुलिस की पावर, अथॉरिटी की पावर सर्च करने की उस जगह को, उसके कंसिडरेशन में कुछ डिस्कशन किया था। आज ये जो सेक्शन है उसी से जुड़ा हुआ अगला सेक्शन हमारा वो है सेक्शन 101। और ये किस बारे में बात करता है? पूरी, पूरा ये उसी, उसी, उसी सीक्वेंस का पार्ट है। तो अपने नोट्स में आपने जहाँ पे छोड़ा था अभी पिछली क्लास में, वहीं से उसको कंटिन्यू कीजिएगा। तो हमारा जो बच्चे सेक्शन 101 है, ये बात क्या करता है? डिस्पोजल की, ठीक है। किस बात की बात करता है? डिस्पोजल की। और किस चीज का डिस्पोजल? उन चीजों का डिस्पोजल जो मिली है सर्च के दौरान। अब सर्च तो कर लिया आपने सेक्शन 100 के अंदर, सर्च तो कर ली, पर जो चीजें आपको सर्च में मिली हैं उनका क्या करा जाएगा अगर वो जो चीजें हैं वो मिलती हैं ज्यूरिसडिक्शन से बाहर, लोकल लिमिट से बाहर। किसकी लोकल लिमिट से बाहर? उस कोर्ट की लोकल लिमिट से बाहर जिसने वो सर्च वारंट इशू किया था। मतलब कोर्ट ने सर्च वारंट इशू किया और सर्च भी हुई, पर ये जो सारी प्रक्रिया हुई, ये जो सामान मिलने वाली प्रक्रिया हुई, ये कहाँ पे हुई? उस कोर्ट की लोकल लिमिट से बाहर हुई। अगर ऐसा है तब हमारा सेक्शन 101 लागू होता है। और ये क्या कहता है? बहुत सिंपल सेक्शन है। ये कहता है कि जब भी सर्च वारंट को एग्जीक्यूट करते वक्त किसी भी ऐसी जगह पर जो कि उस कोर्ट की लोकल जुरिस्डिक्शन से बाहर है जिसने उस वारंट को इशू किया है, अगर उस प्रक्रिया में कोई भी चीज मिलती है, उस सर्च के दौरान कोई भी चीज पाई जाती है, मिलती है, और ऑब्वियसली मैंने आपको बताया था पिछले सेक्शन के अंदर कोई भी चीज पाई जाती है, मिलती है, तो आपको उसके बारे में लिस्ट बनानी पड़ती है कि क्या-क्या मिला है, वो सारी चीजें, विटनेसेस को बुलाते हैं, आपको याद होनी चाहिए सारी बातें। तो ये जो चीजें मिलेंगी इनका क्या किया जाएगा? इनको तुरंत के तुरंत इमीडिएटली बच्चे कहाँ ले जाया जाएगा? उस कोर्ट के सामने ले आ, लेके जाया जाएगा जिसने उस वारंट को इश्यू किया था। तो इसमें तो कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बिल्कुल लॉजिकल बात है। कोर्ट ने वारंट को इश्यू किया, वारंट के तहत सर्च हुई, तो भले ही वो जो सर्च है वो लोकल लिमिट से बाहर ही क्यों ना हुई हो, और सर्च के दौरान जो भी चीजें मिली हैं उनको कहाँ पे लेके जाया जाएगा? उस कोर्ट के पास लेके जाएगा जिसने लेके जाया जाएगा जिसने वारंट को इश्यू किया है। तो ये तो बच्चे हमारा रूल है, आमतौर पर हमको इसी प्रक्रिया को फॉलो करना है। पर अगर स्थिति ऐसी है कि ये जो जगह है जहाँ पे वो चीज़ें मिली हैं, अगर वो जगह उस कोर्ट के मुकाबले जिस कोर्ट ने वारंट को इशू किया था, किसी दूसरे कोर्ट के नज़दीक है, किसी दूसरे मजिस्ट्रेट के कोर्ट के नज़दीक है, ऐसी चीज़ों में, ऐसी स्थिति में वो जो चीज़ें बरामद हुई हैं उस सर्च में, उस ओरिजिनल कोर्ट के पास ना ले जाके कहाँ लेके जाया जाएगा? उस मजिस्ट्रेट के पास। तो कहने का मतलब क्या है? आमतौर पर जो भी वस्तु मिली आपको सर्च के दौरान, उसको लेके जाओ उसी कोर्ट के सामने जिसने वारंट इशू किया है। पर अगर और कोई मजिस्ट्रेट आपके पास मौजूद है जो ज़्यादा क्लोज है, क्लोज का मतलब यहाँ से डिस्टेंस से लेना देना है, मानो ओरिजिनल कोर्ट 10 किलोमीटर दूर है पर दूसरा मजिस्ट्रेट केवल 5 किलोमीटर दूर है उस जगह से जहाँ पे वो सर्च हुई है, तो ऐसी स्थिति में आप उस मजिस्ट्रेट के पास उन चीज़ों को लेके जा सकते हो। तो ये हो गया हमारा दूसरी स्थिति। एक और स्थिति है, और वो स्थिति यह है कि ऐसी सिचुएशन होने के बावजूद कि जो ओरिजिनल कोर्ट है वो दूर है और एक मजिस्ट्रेट है जो पास में है, ऐसी स्थिति होने के बावजूद अगर कोई वजह है, अगर कोई एक सही वजह है, ऐसी स्थिति में ये जो मजिस्ट्रेट है जिसके सामने वो चीज़ें पेश की गई हैं, उन चीज़ों को अपनी कस्टडी में रख सकता है अगर उसके पास कोई वजह है तो। बट अगर उसके पास कोई वजह नहीं है, ऐसी स्थिति होने के बावजूद अगर उसके पास कोई वजह नहीं है उस सामान को रखने की, उसके लिए कोई यूज़ का नहीं है वो सामान, तो ये उसकी ज़िम्मेदारी है कि उस सामान को, उन चीज़ों को वो फॉरवर्ड करेगा उसी कोर्ट के पास जिसने वारंट इशू किया था। कहने का मतलब क्या है? टोटल तीन सिचुएशन, तीन बातें आपको याद रखनी है सेक्शन 101 के अंदर। पहला, जो भी चीज़ की बरामदी होती है, उसको उसी कोर्ट के सामने लेके जाना है जिसने वारंट इशू किया था। दूसरा, अगर कोई दूसरा मजिस्ट्रेट ज़्यादा नज़दीक है उस कोर्ट से तो ऐसी स्थिति में उस मजिस्ट्रेट के सामने लेके जाया जाएगा उस चीज़ को। अब आती है बात इस मजिस्ट्रेट पे, मानो मजिस्ट्रेट नज़दीक है और उसके सामने उस चीज़ को लेके जाया गया है, तब आती है तीसरी स्थिति। ये मजिस्ट्रेट को अगर लगता है कि वो जो भी सामान है जिसकी बरामदी हुई है, उसकी उसे ज़रूरत है किसी भी चीज़ के लिए तो तो उसको अपनी कस्टडी में रख सकता है। पर अगर ऐसा नहीं है, कोई भी गुड गुड कॉज नहीं है उसे उस प्रॉपर्टी को डिटेन करने की तो उसकी ये ज़िम्मेदारी होगी कि उस सामान को वो फॉरवर्ड करेगा उसी ओरिजिनल कोर्ट पे जिसने वारंट इशू किया था। तो आमतौर पर रास्ता सीधा जाएगा ओरिजिनल कोर्ट के पास। पर अगर कोई मजिस्ट्रेट, दूसरा मजिस्ट्रेट ज़्यादा नज़दीक है तो उस मजिस्ट्रेट से होता हुआ वो सामान जाएगा ओरिजिनल कोर्ट के पास, जब तक कि कोई गुड कॉज ना हो इस मजिस्ट्रेट के पास उस सामान को रोकने की। तो टो, टोटल ये तीन बातें हैं जिसको हमें अपने दिमाग में रखना है सेक्शन 101 के अंदर। क्लियर है सभी लोगों को? कोई परेशानी 101 में बच्चे फटाफट से बता दें। क्लियर है? यस हाँ।
Yes, sir.
Yes sir.
Sir clear है।
Yes, sir.
ठीक है इजी है। बच्चे आज के ये जो 105 तक जो बात चलेगी वो बहुत इजी चलेगी तो आप बिल्कुल परेशान मत हो। बस हाँ अपने हाथ चलाते रहना नोट्स पे। अगला देखो, अगला है बच्चे हमारा सेक्शन 102 और सेक्शन 102 किसकी बात करता है? ये पावर की बात करता है। किसकी पावर की बात करता है? पुलिस ऑफिसर की पावर की बात करता है। किस बारे में है ये पावर? ये पावर है किसी प्रॉपर्टी को सीज करने के बारे में। ठीक है, किसी प्रॉपर्टी को सीज करने के बारे में, जब्त करने के बारे में। और क्या कहता है? ये कहता है कि कोई भी पुलिस ऑफिसर अगर चाहे तो सीज कर सकता है किसी भी ऐसी प्रॉपर्टी को जिसके ऊपर उसे शक है या ऐसा लगता है कि वो एक स्टोलन प्रॉपर्टी है, मतलब चुराई हुई चीज़ है। कोई भी ऐसी, कोई भी ऐसी प्रॉपर्टी है जो इस पुलिस ऑफिसर की नज़र में आती है और इसे ऐसा लगता है कि वो एक स्टोलन प्रॉपर्टी है, उसे ऐसा संदेह है, तो वो उसको जब्त कर सकता है। या फिर वो एक ऐसी प्रॉपर्टी है जो ऐसी परिस्थितियों में पाई गई है जिससे देख के पुलिस ऑफिसर को लग रहा है कि इस प्रॉपर्टी का लेना देना है कुछ किसी अपराध से। ध्यान से सुनिएगा बच्चे।
और ये जो ताकत है, ये हर एक पुलिस वाले को दी गई है। क्या ताकत दी गई है? दो सिचुएशंस। पहली कि अगर उसे लग रहा है कि कोई भी प्रॉपर्टी स्टोलन है, उसको जब्त कर सकता है, या फिर ऐसी कोई प्रॉपर्टी है जिसका किसी अपराध से कुछ लेना देना है, उसको भी जब्त कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे पहली वाली स्थिति तो मुझे नहीं लग रहा कि इसमें कुछ भी परेशानी की बात है, कोई भी ऐसी चीज है जो उसे लग रहा है कि चुराई हुई है, स्टोलन है। अब हाँ, लग रहा है उसकी वजह होनी चाहिए, उसको क्यों संदेह हो रहा है, संदेह होने की वजह है उसके पास, तो वो उसको जब्त कर सकता है। बात इंपॉर्टेंट है ये दूसरी वाली, जिसमें कहा जा रहा है कि परिस्थितियाँ ऐसी हैं जिसकी वजह से उसे शक हो रहा है कि किसी प्रॉपर्टी का कोई रिलेशन है किसी अपराध से, किसी अपराध के किए जाने में या उसके परिणाम स्वरूप कोई भी प्रॉपर्टी इन्वॉल्व है। ठीक है, मानो गाड़ी रोड के साइड पे खड़ी हुई मिली है, उसके बोनट पे बहुत सारा खून लगा हुआ है, लग रहा है कि उससे रैश ड्राइविंग हुई है, हो सकता है कोई मरा हो। बैग पड़ा हुआ मिला है कहीं पे जिसमें बहुत सारा सोना है और आसपास खून पड़ा हुआ है, सीज कर सकता है, लग रहा है कि इस, इसका कुछ लेना देना है किसी अपराध से। तो पहला वाला जो आधार है जो पुलिस ऑफिसर्स को पावर दे रहा है प्रॉपर्टी सीज करने का, वो स्पेसिफिक है। वो किसकी तरफ इशारा कर रहा है? थेफ्ट की तरफ, स्टोलन प्रॉपर्टी की तरफ। पर जो दूसरा आधार है ये किसी भी, किसी भी अपराध से जुड़ा हुआ हो सकता है, वो अपराध मर्डर, किडनैपिंग, रेप, कुछ भी हो सकता है। बस उसे जो जिस बात का ध्यान रखना है वो ये रखना है कि उसके पास वजह होनी चाहिए उस सस्पिशन को रखने की कि उसे ऐसा क्यों लगा कि इस प्रॉपर्टी का कोई संबंध है किसी अपराध। ऐसी स्थितियों में पुलिस वालों को ये पावर दी गई है और ये बड़ी ही महत्वपूर्ण पावर है बच्चे। यहाँ पे कोई रूल और कोई रेगुलेशन लागू नहीं हो रहे कि आपको ये करना पड़ेगा, आपको वो करना पड़ेगा। दोनों ही जगह पर केवल संदेह ही सक्षम है। अगर आपको सस्पिशन है उतना काफी है, पर हाँ सस्पिशन एक रीजनेबल सस्पिशन होनी चाहिए, उसके पीछे एक वजह होनी चाहिए। ठीक है, अब आते हैं इसके सबसेक्शन 2 पे। हमारा ये सबसेक्शन 2 कह रहा है कि एक बार आपने ये प्रक्रिया कर ली, किसी प्रॉपर्टी को सीज कर लिया क्योंकि आपको लगा वो स्टोलन है, या फिर आपने सीज कर लिया क्योंकि लगा आपको उसका कोई संबंध है किसी ऑफेंस से। ऐसी स्थिति में ये जो पुलिस ऑफिसर है, अगर वो एक सबऑर्डिनेट पुलिस ऑफिसर है, किसका सबऑर्डिनेट है? थाना इंचार्ज का। एक ऐसा पुलिस ऑफिसर जो पुलिस स्टेशन का इंचार्ज होता है, अगर उससे जूनियर है तो ऐसी स्थिति में उसकी ये ज़िम्मेदारी है कि वो अपने थाना इंचार्ज को रिपोर्ट करेगा कि उसने इस प्रॉपर्टी को, फलानी फलानी प्रॉपर्टी को सीज किया है। ठीक है? तो क्योंकि ये शब्द पुलिस ऑफिसर लिखा हुआ है बच्चे, ये पुलिस ऑफिसर कोई भी हो सकता है। ये बच्चे कांस्टेबल भी हो सकता है, ये सब इंस्पेक्टर भी हो सकता है, ये इंस्पेक्टर भी हो सकता है, जो भी। सबको ताकत दी गई है सीज करने की, पर उनकी ज़िम्मेदारी अलग है। अगर वो जो व्यक्ति है जिसने सीज किया है उस प्रॉपर्टी को, अगर वो खुद ही थाना इंचार्ज है तो तो कोई परेशानी नहीं। पर अगर थाना इंचार्ज के अलावा और कोई ऑफिसर है जो किसी पर्टिकुलर थाने में पोस्टेड है तो उसकी ज़िम्मेदारी होगी कि वो अपने थाना इंचार्ज को रिपोर्ट करेगा और फोर्थ विद करेगा, ऐसा नहीं चार दिन बाद, तुरंत के तुरंत रिपोर्ट करेगा कि फलानी फलानी प्रॉपर्टी को मैंने जब्त किया है। तो ये किसकी बात हो गई? रिपोर्ट करने की। किसको रिपोर्ट करने की बात हो गई? थाना इंचार्ज को, स्टेशन हाउस ऑफिसर को। अब अब आती है ज़िम्मेदारी किसको रिपोर्ट करने की? मजिस्ट्रेट को, एरिया मजिस्ट्रेट को, एक ऐसे मजिस्ट्रेट को जिसकी लोकल लिमिट्स के अंदर से उस प्रॉपर्टी को जब्त किया है। तो ये जो पुलिस ऑफिसर है जिसने किसी भी प्रॉपर्टी को जब्त किया है सबसेक्शन वन के अंदर, क्योंकि उसे लग रहा था कि वो स्टोलन है या किसी अपराध से जुड़ी हुई है, वो ना केवल अपने थाना इंचार्ज को बल्कि साथ ही साथ जो भी एरिया मजिस्ट्रेट है उस एरिया मजिस्ट्रेट को भी उस प्रॉपर्टी के बारे में रिपोर्ट करेगा। और साथ ही साथ अगर वो जो प्रॉपर्टी है जिसको उसने सीज किया है, अगर वो प्रॉपर्टी ऐसी है जिसको आसानी से कोर्ट के सामने पेश नहीं किया जा सकता, कोई बड़ी प्रॉपर्टी है, भारी प्रॉपर्टी है जिसको आसानी से कोर्ट के सामने पेश नहीं किया जा सकता है, या फिर एक वो ऐसी प्रॉपर्टी है जिसको आसानी से कहीं पे सही जगह से रखा नहीं जा सकता है, एकोमोडेट नहीं किया जा सकता है। कोई छोटी सी प्रॉपर्टी होती, मोबाइल फोन होता, एक बैग होता तो बड़ा आसान है, कोर्ट के सामने ले जाओ या फिर कहीं पे रख दो। पर मानो कोई पूरा का पूरा ट्रक है सामान से भरा हुआ, या कोई बहुत बड़ा सामान है जिसको आसानी से कोर्ट के सामने पेश भी नहीं किया जा सकता और जिसको आसानी से कहीं पे रखा भी नहीं जा सकता सेफ़ कस्टडी में। अगर स्थिति ऐसी है, अगर इस प्रॉपर्टी का ऐसा नेचर है, या फिर वो जो प्रॉपर्टी है जिसको जब्त किया गया है उसको कस्टडी में रखना ज़रूरी नहीं लग रहा है पुलिस वाले को कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इस इस प्रॉपर्टी की कोई भी ज़रूरत पड़ेगी इस अपराध के बारे में इन्वेस्टिगेशन करने के लिए।
इन तीनों स्थिति में उस पुलिस वाले के पास पावर होगी, अगर वो चाहे तो, उसकी डिस्क्रिशन है बच्चे, अगर वो चाहे तो उस प्रॉपर्टी की कस्टडी जो है वो किसी भी व्यक्ति को दे सकता है, और जिस भी व्यक्ति को वो कस्टडी दी जाएगी उसकी ये ज़िम्मेदारी है कि उससे वो एक बॉन्ड भरवाएगा जिसके अंदर वो जो व्यक्ति है वो अंडरटेकिंग देगा, मतलब ज़िम्मेदारी लेगा कि उस प्रॉपर्टी को जब भी मंगाया जाएगा या उस प्रॉपर्टी की जब भी ज़रूरत पड़ेगी वो व्यक्ति उस प्रॉपर्टी को अवेलेबल करवा के देगा, कोर्ट के डिस्पोजल पे रखेगा। ठीक है? तो अगर वो जो प्रॉपर्टी है, एक बार जब आपने रिपोर्ट कर दिया मजिस्ट्रेट को, अगर वो जो प्रॉपर्टी है उसका नेचर ऐसा है कि जिसको आसानी से ट्रांसपोर्ट नहीं किया जा सकता कोर्ट के सामने, जिसको आसानी से एकोमोडेट नहीं किया जा सकता है सेफ कस्टडी में, या फिर जिसकी ज़रूरत नहीं है, इमीडिएट ज़रूरत नहीं है इन्वेस्टिगेशन के लिए, तो उसकी कस्टडी पास की जा सकती है किसी एक ऐसे व्यक्ति पे जो ज़िम्मेदारी लेगा कि उस प्रॉपर्टी को वो अवेलेबल करा के देगा जब भी कोर्ट को ज़रूरत पड़ती है। तो अब ये कुछ भी हो सकता है बच्चे, ये कोई गोडाउन का मालिक हो सकता है, कोई स्टोरेज कंपनी हो सकती है, जहाँ पे भी उस प्रॉपर्टी को वो हैंड ओवर कर रहा है। अब उसको सर पे लेके तो घूमेगा नहीं पुलिस वाला, और हर चीज़ पुलिस स्टेशन में तो आ नहीं सकती है। तो कहीं पे भी जहाँ पे भी उसे लग रहा है कि उस प्रॉपर्टी को सेफ़ तरीके से रखा जा सकता है, उसकी कस्टडी को पास ओवर कर सकता है। पर यह बॉन्ड भरवाने की ज़िम्मेदारी उसकी है कि वो एक ऐसे व्यक्ति की कस्टडी में उसको देगा जो ज़िम्मेदारी लेगा कि उस प्रॉपर्टी को वो अवेलेबल कराए। अब इसका बच्चे एक प्रोवाइजो है, बड़ा सिंपल सा है। ये कहता है कि ये जो प्रॉपर्टी है जिसको आपने जब्त किया है, अगर इसका नेचर ऐसा है कि ये जल्दी से खराब हो जाती है, कुछ ऐसी नेचुरल प्रॉपर्टी है, ठीक है, खाने पीने की चीज़ है, फल है, सब्ज़ी है, ऐसा कुछ है, ठीक है, ऐसी स्थिति में वो जो व्यक्ति है जिसका पोजेशन बनता है उस प्रॉपर्टी के ऊपर, जो उस प्रॉपर्टी का मालिक है, वो नहीं मिल पा रहा है। अब स्टोलन प्रॉपर्टी समझ के आपने एक फल के ट्रक को कर लिया, सीज कर लिया, अब उस फल का मालिक कौन है वो मिल नहीं रहा, या फिर वो गायब है, मिल भी गया है तो तो ऐसी स्थिति में अगर उस प्रॉपर्टी की जो कीमत है, टोटल प्रॉपर्टी की जो कीमत है, अगर वो पाँच सौ रुपए से कम है, ध्यान से देखना बच्चे एक एक रिक्वायरमेंट को, अगर उस प्रॉपर्टी की कीमत पाँच सौ रुपए से कम है तो ये पुलिस वाला अगर चाहे तो उस प्रॉपर्टी को बेच सकता है, उसका ऑक्शन कर सकता है।
पर ये करेगा वो जब अपने सुप्रिंटेंडेंट ऑफ़ पुलिस से, एसपी साहब से परमिशन ले लेगा उसके बाद। क्या कहने का मतलब है? अगर कोई प्रॉपर्टी स्पीडी और नेचुरल डिके का शिकार हो सकती है तो और उसका जो मालिक है वो मिल नहीं रहा है या गायब है और उस प्रॉपर्टी की जो कीमत है वो पाँच सौ रुपए से कम है तो वो पुलिस वाला एसपी की परमिशन के साथ उस प्रॉपर्टी को बेच भी सकता है। ठीक है? पर इसकी फाइव हंड्रेड रुपीज़ वाली लिमिट को आप मत भूल जाना। ठीक है? तो टोटल जो हमारा सेक्शन 102 है, वो कितनी बातें कह रहा है? सबसे पहले वो बात कर रहा है पुलिस ऑफिसर की पावर की। और वो कह रहा है कि कोई भी पुलिस वाला किसी भी प्रॉपर्टी को जिसके ऊपर उसे शक है कि वो चुराई हुई है या अपराध से जुड़ी हुई है, उसको सीज कर सकता है, जब्त कर सकता है। एक बार जब वो ऐसा सीजर कर लेगा, उसकी ये ज़िम्मेदारी है कि वो अपने स्टेशन हाउस ऑफिसर को, थाना इंचार्ज को उसकी जानकारी देगा। उसके बाद जो एरिया मजिस्ट्रेट है, उसको भी उस चीज़ के बारे में जानकारी देगा। फिर आते हैं कुछ स्पेशल सिचुएशंस पे। अगर वो प्रॉपर्टी ऐसी है जिसको आसानी से कोर्ट के सामने पेश नहीं किया जा सकता, मतलब मूव नहीं किया जा सकता, या उसको आसानी से कहीं पे एकोमोडेट नहीं किया जा सकता, ऐसी स्थिति में ये जो पुलिस वाला है, इसके पास एक पावर है। वो किसी ऐसे व्यक्ति को उस प्रॉपर्टी का पोजेशन हैंडओवर कर सकता है जो ये ज़िम्मेदारी लेगा कि जब भी उस प्रॉपर्टी की ज़रूरत पड़ेगी उसको वो पेश करेगा कोर्ट के सामने। ठीक है? इसके बाद अगर वो जो प्रॉपर्टी है वो एक ऐसी प्रॉपर्टी है जो नेचुरल डिके के शिकार हो सकती है, जैसे कोई भी ऐसी चीज़ जो समय के साथ खराब हो सकती है। ऐसी स्थिति में अगर उस प्रॉपर्टी का जो मूल्य है, जो उसका प्राइस है, जो उसकी वैल्यू है, अगर वो पाँच सौ रुपए से कम है इन टोटल, तो इस पुलिस वाले के पास ये भी पावर है कि वो उस प्रॉपर्टी को बेच सकता है with the permission, with the orders of superintendent of police SP. क्या हम सभी सेक्शन 102 के बारे में क्लियर हैं बच्चे? क्या सभी समझ पा रहे हैं एक एक बात? यस बोल देंगे फटाफट से।
Sir Sir Sir
Yes, sir. Yes, sir.
जी जी बच्चे।
सर पुलिस ऑफिसर मतलब जो मजिस्ट्रेट एरिया मजिस्ट्रेट को जो इन्फॉर्मेशन दी जाएगी about the seize property sir वो थाना इंचार्ज देगा या फिर कंसर्न पुलिस ऑफिसर जिसने वो प्रॉपर्टी सीज की?
हम्म कंसर्न पुलिस ऑफिसर देगा, कंसर्न पुलिस ऑफिसर देगा।
Okay sir okay thank you.
ठीक है, चलो अब बढ़ते हैं अगले सेक्शन पे। अगला सेक्शन है बच्चे हमारा सेक्शन 103। सेक्शन 103 किस बारे में बात करता है? सेक्शन 103 बड़ी ही स्पेशल पावर दे रहा है। किसको दे रहा है? मजिस्ट्रेट। और ये क्या कह रहा है कि अगर ये जो मजिस्ट्रेट है, अगर वो चाहे तो ये डायरेक्शन दे सकता है कि कोई भी जो सर्च करी जाएगी वो उसकी प्रेजेंस में करी जाएगी, उसकी उपस्थिति में करी जाएगी। मतलब कोई भी मजिस्ट्रेट अगर चाहे तो, अगर उसे ज़रूरी लगता है तो ये डायरेक्शन दे सकता है वारंट के अंदर कि उस वारंट के तहत जो भी सर्च करी जाएगी वो केवल और केवल उसकी उपस्थिति में ही की जा सकती है। ठीक है? कहने का मतलब क्या है? फॉर एग्जाम्पल याद करो, section hundred search warrant issue कर दिया किसी जगह के बारे में, तो उसी वारंट में मजिस्ट्रेट के पास ये भी पावर है कि उस वारंट को इश्यू करते वक्त वो ये भी कंडीशन लगा सकता है कि वो भी मतलब उसका भी मौजूद रहना उस सर्च के टाइम पे ज़रूरी है। और ऐसी परिस्थिति कब आती है? ऐसी परिस्थिति तब आती है जब कभी किसी भी वजह से पुलिस ऑफिसर्स पर या उस व्यक्ति पर जिसको वो पावर दी गई है वारंट को एग्जीक्यूट करने की, जो मजिस्ट्रेट है हमारा, उसे सफिशिएंट भरोसा नहीं होता है, या फिर अपनी खुद की तसल्ली के लिए वो चाहता है कि जो भी प्रक्रिया हो रही है वो उसकी नजरों के सामने रहे। और बच्चे, ये हो सकता है कि आपको थोड़ा सा अनइम्पोर्टेंट लग रहा हो, पर मैं आपको बता दूँ, ये एक ऐसा सेक्शन है जो आमतौर पर काफी इस्तेमाल किया जाता है। ज्यादातर हाई प्रोफाइल जो केसेस होते हैं, जिसमें पॉलिटिकल लोग इन्वॉल्व होते हैं, जिसमें बड़े बिजनेसमैन लोग इन्वॉल्व होते हैं, वहाँ पे इस प्रावधान का खूब इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ऐसे केसेस में एलिगेशन पुलिस वालों पे लगता ही लगता है कि उन्होंने कोई बदमाशी की है, तो मजिस्ट्रेट अपनी तरफ से सावधानी बरतते हुए इस कंडीशन को लगाता है और उस वारंट के एग्जीक्यूशन के समय खुद उपस्थित रहता है, जिससे कि क्या होता है, फिर उसके दिमाग में कोई भी डाउट नहीं रहता कि जो भी चीज बरामद हुई वो असल में बरामद हुई या केवल प्लांट करी गई पुलिस के द्वारा। तो काफी पॉपुलर सेक्शन है जिसको पार्टीज कई बार डिमांड करती हैं हमारे मजिस्ट्रेट साहब से। तो आप सेक्शन 103 को कैसे याद रखोगे कि मजिस्ट्रेट को यह ताकत दी गई है कि वो ये कंडीशन लगा सकता है वारंट इश्यू करते वक्त कि उसका उपस्थित होना जरूरी है, तभी कोई सर्च कंडक्ट करी जा सकेगी। ठीक है, मुझे नहीं लग रहा 103 में कोई परेशानी है। फटाफट से बच्चे यस बोल दो सभी लोग।
Sir, any magistrate means include executive magistrate, sir.
जी बच्चे, एनी मजिस्ट्रेट जो वारंट, जिसके पास वारंट इशू करने की पावर है, ये जो सेक्शन है सीधे तरीके से डायरेक्टली जुड़ा हुआ है किससे, हमारे सेक्शन 100 से।
हमें देखना पड़ेगा कि किस किस को पावर दी गई थी। याद करो, अपने नोट्स को क्रॉस चेक करो। जिसको भी पावर दी गई है वारंट इशू करने की सर्च के लिए, उसके पास पावर है ये डायरेक्शन देने की कि उसकी उपस्थिति ज़रूरी है। ठीक है? डायरेक्टली रिलेटेबल, एक डिपेंडेंट सेक्शन। क्लियर है बच्चे?
Yes, sir.
ठीक है। अगला जो सेक्शन है वो है हमारा सेक्शन 104 और ये ये भी ताकत की बात करता है, पर यहाँ पे जो पावर दी जा रही है वो किसकी पावर दी जा, जा रही है? किसी भी डॉक्यूमेंट को, किसी भी डॉक्यूमेंट को इंपाउंड करने। और ये जो पावर है ये किसको दी जा रही है? पुलिस वाले को नहीं, कोर्ट को। प्रॉपर्टी को सीज करने की पावर पुलिस वाले को दी सेक्शन 102 के अंदर। पर डॉक्यूमेंट को इंपाउंड करने की पावर हम कोर्ट ऑफ़ लॉ को दे रहे हैं। और क्या कह रहे हैं कि कोई भी कोर्ट, चाहे वो मजिस्ट्रेट हो, चाहे वो कोर्ट ऑफ़ सेशन हो, अगर वो चाहे तो और अगर उसे ठीक लगता है तो किसी भी ऐसे डॉक्यूमेंट को जो उसके सामने पेश किया गया है किसी भी पार्टी के द्वारा, कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट जिसको पेश किया गया है कोर्ट के सामने, उसको वो इंपाउंड कर सकता है, जब्त कर सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पावर है। तो कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट जिसको कोर्ट के सामने प्रोड्यूस किया गया है, उसको कोर्ट के कोर्ट के पास ये पावर है कि उसको इंपाउंड कर ले, अगर उसे ज़रूरी लगता है तो। मानिए किसी व्यक्ति का पासपोर्ट कोर्ट के सामने पेश किया गया या फिर कोई और डॉक्यूमेंट पेश किया गया और कोर्ट को किसी भी वजह से कोई टर्म्स एंड कंडीशन नहीं है। बच्चे, जितना छोटा सेक्शन होता है उतना खतरनाक होता है। कोई टर्म्स एंड कंडीशंस नहीं है कि ये वो और ये लगना चाहिए, ये सस्पिशन होना चाहिए। याद करो सेक्शन 102 में क्या क्या लगा रहे थे कि सस्पिशन होना चाहिए, कुछ नहीं, बस उसे अगर सही लगता है तो किसी भी ऐसे डॉक्यूमेंट को वो इंपाउंड कर सकता है और उसको एक तरीके से यूटिलाइज कर सकता है अपने सामने की स्थिति से डील करने। ये बच्चे सारी छोटी छोटी पावर्स हैं जो कभी-कभी लगता है कि सारी ऐसी चीजें हैं जो मिसलेनियस है। इनफैक्ट हमारा ये जो चैप्टर सेवन का हम जो भाग पढ़ रहे हैं, जो हमने सेक्शन 102 से शुरुआत करी है, इन सारे सेक्शंस को मिसलेनियस सेक्शन बोला जाता है। मिसलेनियस सेक्शंस मतलब ऐसे बचे कुचे सेक्शंस।
पर बच्चे, ये बच्चे कुछ नहीं है प्रैक्टिकली, बड़े महत्वपूर्ण सेक्शन है। कई सिचुएशंस में तो इनका ज्यादा इस्तेमाल होता है अगर हम कंपैरिजन करें अपने पिछले सेक्शन से। इसलिए यही वजह है कि मैं आपको एक एक डिटेल में समझाने की कोशिश कर रहा हूं, क्योंकि इनका बड़ा महत्व है प्रैक्टिकल सिचुएशंस में, इनका बड़ा महत्व है। तो जितनी भी ये बातें मैंने अभी आपको बताई सेक्शन 100 लेके 104 तक, ये बच्चे हमारी एक कहानी लगभग लगभग खत्म हो गई। मतलब हर एक स्थिति, हर एक परिस्थिति जो किसी भी चीज के बारे में, डॉक्यूमेंट के बारे में, सर्च के बारे में जो वारंट इशू हो रहा था, जो भी कुछ हो सकता था कानून, वो हमने सब पढ़ लिया। अभी ये जो सेक्शन 105 है और जो आने वाले सेक्शंस हैं 105 ए, 105 बी और 105 सी और उसके आगे भी, ये सारे सेक्शंस बच्चे एक दूसरी दुनिया के हैं। दूसरी दुनिया के हैं मतलब दूसरे कॉन्टेक्स्ट में। अब आप अपने नोट्स में एक दो लाइन को छोड़ दो, क्योंकि हम अब बात करने वाले हैं किसकी, रेसिप्रोकल अरेंजमेंट्स की। अब हम किसी की ताकत और किसी की ये बात, किसी की वो बात से आगे बढ़ रहे हैं और हम ऐसी सिचुएशंस के बारे में पढ़ने वाले हैं जिसमें हम जानेंगे कि दो अलग-अलग कोर्ट, चाहे वो एक ही देश में हो चाहे अलग-अलग देश में ही क्यों ना हो, वो एक दूसरे से कैसे इंटरेक्ट करते हैं, कैसे बातचीत करते हैं और दोनों की एक दूसरे की तरफ क्या-क्या जिम्मेदारियाँ हैं। कल को जब आप इस प्रोफेशन में जाओगे तो बड़ा जरूरी होगा इस बात को समझ पाना कि आप बाकी के कोर्ट ऑफ लॉ की कैसे सहायता कर सकते हो, क्या-क्या आपकी जिम्मेदारियाँ हैं और बाकी लोगों से कैसे अपना काम निकलवा सकते हो, वो किस चीजों से बाध्य है। तो ये जो पूरा डिस्कशन है आज के तो पूरा क्लास जाएगा ही जाएगा, पर हो सकता है कि अगली क्लास का भी थोड़ा बहुत भाग इस पे जाए। ये कहानी जो 105 से अब शुरू होगी, ये जाके खत्म होगी बच्चे सेक्शन 105 के एल पे, जिसमें अलग-अलग एस्पेक्ट्स बताए जाएँगे किस चीज के, इस ही रेसिप्रोकल अरेंजमेंट के। और जैसा कि मैंने आपको क्लास की शुरुआत में बताया, ये हमारे ओरिजिनल सीआरपी, ये 105 तो है, पर जो 105 ए से शुरुआत होगी ये हमारे ओरिजिनल सीआरपीसी का पार्ट नहीं है। ये सारी चीजें इंक्लूड हुई हैं हमारे सीआरपीसी में 1994 के अंदर। 1994 में हमारे सीआरपीसी में अमेंडमेंट के द्वारा इनको एडअप किया गया और बहुत महत्वपूर्ण है। और मैं आपको बताऊँ, मजा भी आएगा आपको, बहुत इंटरेस्टिंग भी है। तो दो तीन लाइन छोड़ो और अब बस सुनते चलो, समझते चलो, एक एक चीज को, एक एक कॉन्सेप्ट को, ठीक है।
सबसे पहले देखो बच्चे सेक्शन 105 जी बच्चे,
Sir exam point of view से भी इंपॉर्टेंट है ये।
बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कोई भी चीज़ जो अमेंडमेंट के थ्रू लाई गई हो और अभी कुछ बहुत ज़्यादा समय भी नहीं निकला है तो वो ऑटोमेटिकली उसकी और ज़्यादा रिलेवेंस हो जाती है। और जैसे जैसे मैं आपको चीज़ें बताऊँगा, आपको समझ में आने लगेगी, ये एक ऐसी चीज़ है जिसको हमें नहीं छोड़ना चाहिए। क्यों? इंपॉर्टेंट तो है ही, साथ ही साथ आसान है। आसान चीज़ को नहीं छोड़ के जाना चाहिए। एक ऐसी चीज़ जो दिमाग में एक बार में बैठ जाए, उसको क्यों स्किप करोगे? ठीक है?
Yes sir.
देखो सेक्शन 105 को देखो। सेक्शन 105 बात करता है रेसिप्रोकल अरेंजमेंट्स की, और ये क्या कहता है? जब भी कोई भी कोर्ट चाहेगा कि कोई भी जो सम्मन किसी एक्यूज व्यक्ति के खिलाफ है, या फिर कोई भी वारंट जो किसी एक्यूज व्यक्ति के अरेस्ट के बारे में है, या फिर कोई भी ऐसा सम्मन है जो किसी व्यक्ति को बोल रहा है कि उसे कोर्ट के सामने उपस्थित होना है और कोर्ट के सामने कोई डॉक्यूमेंट पेश करना है, वही सारी बातें जो हमने पढ़ी हैं सेक्शन 91 से लेके अभी तक। या फिर कोई सर्च वारंट इश्यू किया गया है, वही परिस्थिति जो हमने सेक्शन 100 में पढ़ी। इन चारों चीज़ों को करते वक्त किसी भी कोर्ट को ऐसा लगता है या फिर वो ऐसा चाहता है कि ये जो सम्मन या वारंट उसके द्वारा इश्यू किया जा रहा है, उसकी जो सर्विस होनी है, उसका जो एग्जीक्यूशन होना है, ध्यान से सुनिएगा बच्चे, वो एक ऐसी जगह पर होना है, उसकी जो सर्विस होनी है, उसका जो एग्जीक्यूशन होना है, वो एक ऐसी जगह पर होना है जो कि लोकल जुरिस्डिक्शन के अंदर आता है, एक ऐसे कोर्ट के जो किसी भी राज्य के अंदर हो, किसी भी स्टेट के अंदर हो, किसी भी यूनियन टेरिटरी के अंदर हो, भारत के क्षेत्रफल के अंदर। मतलब एक ऐसा कोर्ट जो है तो इंडियन टेरिटरीज में, है तो इंडिया के अंदर, फिर चाहे वो किसी राज्य में हो। ऐसी सिचुएशन में ये जो कोर्ट है जो इस वारंट को एग्जीक्यूट कराना चाह रहा है या ऐसे सम्मन को सर्व करवाना चाह रहा है अपनी लोकल लिमिट से बाहर, पर ऐसी कोर्ट की लोकल लिमिट के अंदर जो भारत में है, पर फिर चाहे वो किसी भी राज्य में हो, वो चाहे तो इस सम्मन को या उसके वारंट को कॉपी में पोस्ट के द्वारा या फिर किसी और तरीके से उस कोर्ट के प्रिसाइडिंग ऑफिसर को भेज सकता है उसकी सर्विस कराने के लिए और उस वारंट का एग्जीक्यूशन कराने के लिए। कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि जितने भी कोर्ट हैं हमारे भारत क्षेत्र के अंदर, हमारी इंडियन टेरिटरी में, चाहे वो उत्तर प्रदेश के हों, चाहे वो मध्य प्रदेश के हों, चाहे वो जम्मू एंड कश्मीर के हों, चाहे वो मद्रास के हों, ये सारे कोर्ट एक दूसरे की सहायता ले सकते हैं। जहाँ तक की बात आती है किसी भी किस, किसी भी सम्मन को किसी भी व्यक्ति पे सर्विस कराने की या किसी भी वारंट को किसी भी व्यक्ति के खिलाफ एग्जीक्यूट कराने की। तो जब भी ऐसी स्थिति बन पड़े कि जिस व्यक्ति के खिलाफ आपको सम्मन इशू करना है या जिस व्यक्ति के खिलाफ आपको वारंट एग्जीक्यूट कराना है या जिस भी चीज के रिलेशन में आपको वारंट या सम्मन एग्जीक्यूट कराना है, वो आपकी लोकल लिमिट से बाहर है, पर ऐसी जगह पर है जो भारत के ही अंदर है, तो उस कोर्ट को आप बोल सकते हो, रिक्वेस्ट कर सकते हो, जिसकी भी लोकल लिमिट्स के अंदर वो व्यक्ति या वो चीज है कि वो आपके बिहाफ पे उस सम्मन या वारंट की सर्विस कराए या फिर एग्जीक्यूशन कराए। तो एक बराबर के स्तर पर रखा गया है, एक, एक ना दिखने वाला सिस्टम एस्टेब्लिश किया गया है पूरे भारतवर्ष, जहाँ पे हर एक कोर्ट दूसरे कोर्ट की सहायता करेगा अगर वो उस स्थिति में है तो। और लोकल लिमिट्स के अंदर उसके अगर वो चीज है, वो व्यक्ति है, तो बिल्कुल उसके पावर में वो चीज। ये तो बच्चे ऐसी स्थिति हो गई कि हम जो सहायता मांग रहे हैं वो एक ऐसे कोर्ट से मांग रहे हैं जो भारत का ही कोर्ट है, इंडिया का ही कोर्ट है, मतलब उसमें सीआरपीसी लागू हो रहा है, हमारे भारतीय कानून से चल रहा है। पर अगर ऐसी स्थिति हो जाए कि हम किसी व्यक्ति के खिलाफ सम्मन जारी कर रहे हैं, वारंट जारी कर रहे हैं, किसी चीज के बारे में सम्मन जारी कर रहे हैं, वारंट जारी कर रहे हैं या सर्च वारंट जारी कर रहे हैं, वो हमारे भारत में ही ना हो तो किसी दूसरे देश में हो, ऐसा हो सकता है। तो ऐसी स्थिति में अगर उस देश के साथ जहाँ पर वो व्यक्ति है या वो चीज है, अगर उस देश के साथ हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट की, हमारी केंद्रीय सरकार की कोई भी ट्रीटी है या कोई भी ऐसा एग्रीमेंट है इस चीज के बारे में, अगर कोई भी अरेंजमेंट एग्जिस्ट करता है हमारी केंद्रीय सरकार में और उस देश की सरकार में, तो वहाँ पे हमारा जो कोर्ट है उन सम्मन्स को या उन वारंट को वही प्रक्रिया से डुप्लीकेट में ऐसे कोर्ट के पास भेज सकेगा जो जिसकी लोकल लिमिट्स के अंदर उस देश में, उस दूसरे देश में वो व्यक्ति या वो चीज है। ठीक है, पर इसके लिए क्या प्रक्रिया फॉलो करी जाएगी कि कैसे कैसे भेजा जाएगा, क्या करना होगा, वो हमको सेंट्रल गवर्नमेंट बताएगी। जैसा कि सेंट्रल गवर्नमेंट बताए उस हिसाब से हम उस प्रोसीजर को फॉलो करके कर देंगे। अगर वो दूसरा कोर्ट इंडिया के ही अंदर है तो तो बड़ा आसान है, पोस्ट करके भेज दो या फिर किसी अफसर से भिजवा दो, कोई परेशानी नहीं है, कोई भी तरीका अपना लो। पर अगर वो कोर्ट किसी दूसरे देश का कोर्ट है तो आपको वही प्रक्रिया फॉलो करनी पड़ेगी जो हमारी केंद्रीय सरकार बताती है। तो दो चीजों की जरूरत पड़ेगी बच्चे हमेशा, जब भी आप किसी दूसरे देश में अपना वारंट या सम्मन एग्जीक्यूट कराना चाहते हो तो। पहली चीज, उस देश के साथ हमारी संधि होनी चाहिए, हमारा कोई अरेंजमेंट होना चाहिए इस चीज के बारे में कि हम दो, दो दोस्तों, दो देशों ने एग्री किया है कि हम एक दूसरे के वारंट और सम्मन को एग्जीक्यूट करवाएँगे। तो पहली बात तो है कि ऐसा अरेंजमेंट होना चाहिए। अगर ऐसा अरेंजमेंट है तो उस सम्मन को, उस वारंट को एग्जीक्यूट किया जा सकता है और जिस भी कोर्ट को आपको भेजना है विदेश में, उसको किस प्रक्रिया के तहत भेजा जाएगा वो हमको सेंट्रल गवर्नमेंट बता देगी और उस प्रक्रिया को फॉलो करते हुए हम वो चीज कर सकते हैं। तो ये जो पहली स्थिति हमारे सेक्शन 105 के अंदर निकल के आती है, वहाँ पे हम बात कह रहे हैं कि हमारा कोई एक भारतीय कोर्ट है जिसको वारंट या सम्मन को एग्जीक्यूट कराने के लिए सहायता की जरूरत है किसी दूसरे कोर्ट की। अगर वो दूसरा कोर्ट भारत में ही है तो, तो पोस्ट कर दो, उसके पास भेज दो, वो उसको करा देगा। अगर वो विदेश में है तो हमें अरेंजमेंट को देखना है कि उनके साथ कोई ट्रीटी है या नहीं। अगर है तो केंद्रीय सरकार के द्वारा बताई गई प्रक्रिया को पूरा करना है और बात बन जाएगी। ये है पहला भाग। फिर आती है दूसरी बात। दूसरी बात उल्टी परिस्थिति है। उल्टी परिस्थिति क्या है? अब क्या हो रहा है कि ये जो कोर्ट है, जो भारतीय कोर्ट है, उसके पास कोई सम्मन या वारंट आया है। मतलब अब हम किसके पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं? उस कोर्ट के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं जो किसी सम्मन या वारंट को रिसीव कर रहा है, जिससे रिक्वेस्ट की जा रही है कि इस वारंट या सर्विस को एग्जीक्यूट कराओ।
तो अगर किसी कोर्ट के पास कोई भी सम्मन या वारंट आया है और ये बोला जा रहा है कि उसकी सर्विस कराओ, वो चाहे किसी व्यक्ति के बारे में हो, किसी चीज़ के बारे में हो, और वो जो सम्मन है और वो जो वारंट है, वो जारी किया गया है एक ऐसे कोर्ट के द्वारा जो भारत में है, चाहे वो फिर किसी भी स्टेट में क्यों ना हो। अगर ऐसी स्थिति है, किसी दूसरे कोर्ट का सम्मन या वारंट आपके पास आया है और वो कोर्ट आपसे रिक्वेस्ट कर रहा है कि आप उसके बिहाफ पे उस सम्मन या वारंट को एग्जीक्यूट कराओ तो आपकी ये ज़िम्मेदारी होगी बच्चे, शैल लिखा हुआ है, ये आपकी ज़िम्मेदारी होगी कि आप उस सम्मन का, उस वारंट का सर्विस या एग्जीक्यूशन करा के देंगे। ठीक है? तो कहने का मतलब है आप मना नहीं कर सकते। अगर कोई दूसरा कोर्ट जो भारतीय कोर्ट ही है, अगर वो आपसे रिक्वेस्ट कर रहा है कि आपकी टेरिटरी के अंदर कोई व्यक्ति है या कोई चीज़ है जिसके बारे में उसने सम्मन या वारंट इशू किया है, उसको एग्जीक्यूट करा दो, उसकी सर्विस करा दो, तो आप उस चीज़ को मानोगे और उस प्रक्रिया को पूरा करोगे।
सर आउटसाइड सेड टेरिटरीज क्या है सर?
आउटसाइड दी टेरिटरीज मतलब ऐसे कोर्ट ने वारंट या सम्मन जारी किया है जिसकी टेरिटरीज के बाहर उसका एग्जीक्यूशन होना। दूसरी बात क्या है, यहाँ पे स्थिति क्या है, स्थिति वो ही है कि जो कोर्ट है वो कोई सम्मन को रिसीव कर रही है, किसी वारंट को रिसीव कर रही है और उसे रिक्वेस्ट की जा रही है कि उसका एग्जीक्यूशन कराओ, पर यहाँ पे ये जो सम्मन है और ये जो वारंट है वो ऐसे कोर्ट, जज या मजिस्ट्रेट से आ रहा है जो भारत का नहीं है, भारत के बाहर का है, मतलब विदेशी देश का है। और अगर वो देश एक ऐसा देश है जिसके साथ भारत की संधि है, मतलब उसके साथ हमारा कॉन्ट्रैक्ट है कि हम एक दूसरे के वारंट और समन्स को एग्जीक्यूट कराएँगे, ऐसी स्थिति में भी जो हमारा कोर्ट है जिसके पास ये रिक्वेस्ट आई है, उसकी ये ज़िम्मेदारी है कि उस सम्मन को, उस वारंट को वो सर्व करवाएगा, एग्जीक्यूट करवाएगा, जैसे कि वो करवाता अगर वो जो दूसरा कोर्ट है जो रिक्वेस्ट कर रहा था, अगर वो भारतीय कोर्ट होता तो। मतलब कोई फ़र्क नहीं है किसी भी विदेशी कोर्ट के रिक्वेस्ट करने में और किसी भी भारतीय कोर्ट के रिक्वेस्ट करने में कि उसके द्वारा जारी किया गया वारंट या सम्मन का सर्विस हो या एग्जीक्यूशन हो, कोई फ़र्क नहीं। बस अगर वो विदेशी कोर्ट है, हमको बस एक बात सुनिश्चित कर लेनी है और वो बात यह है कि उस देश के साथ हमारी केंद्रीय सरकार की संधि होनी चाहिए, इस चीज़ के बारे में कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए। अगर ऐसा है तो तो बाध्यता आ जाती है कि आपको वो करना ही पड़ेगा। तो आप देख पा रहे हो कि सेक्शन 105 जो है, दो अलग अलग पर्सपेक्टिव में लिखा गया है। पहला पर्सपेक्टिव बोल रहा है जब किसी कोर्ट को दूसरे कोर्ट की सहायता है चाहिए वारंट या सम्मन को एग्जीक्यूट कराने के लिए। अगर वो कोर्ट भारत में है तो कोई बात नहीं है, बहुत अच्छा है, और अगर विदेश में है और वो एक कॉन्ट्रैक्टिंग कंट्री है तो भी काम बन जाएगा। और दूसरी पर्सपेक्टिव में क्या है, एक ऐसा कोर्ट है जिसके पास ये रिक्वेस्ट आ रही है, अगर वो रिक्वेस्ट भारतीय कोर्ट से आ रही है तो तो बहुत अच्छा है, आप उसका करा दो। और अगर विदेश से आ रही है और वो एक देश ऐसा है जिसके साथ कॉन्ट्रैक्ट है, जिसके साथ संधि है, तो उसको भी आपको करना ही पड़े। तो बड़ी ही आसान सी, बड़ी ही सिंपल सी सिचुएशन है। बस इसका एक प्रोवाइजो है जिसपे हमें खासकर ध्यान देना है। और ये प्रोवाइजो क्या कहता है हमारे इस सेक्शन का 105 का, ये कहता है कि जब भी कोई सम्मन या फिर कोई भी सर्च वारंट रिसीव किया गया है किसी विदेश के कोर्ट से, जिसके साथ, और ऐसे देश का वो कोर्ट है जिसके साथ हमारी संधि है, अगर उस वारंट का या सम्मन का एग्जीक्यूशन हो गया है तो जिस भी डॉक्यूमेंट के बारे में या जिसकी, जिस भी चीज के बारे में वो सम्मन या वारंट था या जो भी चीजें मिली उस सर्च को करते वक्त जो उस वारंट या सम्मन के तहत करी गई, तो उन सारी चीजों को ये वाला जो कोर्ट है जिसने उसको एग्जीक्यूट किया है उसको भेज, जिस ये वाला जो कोर्ट है जिसने एग्जीक्यूट किया है उस वारंट को, उन सारे सामान को भिजवा देगा उस कोर्ट के पास जिसने वो, उस विदेशी कोर्ट के पास जिसने वो सम्मान और सर्च वारंट जारी किया था। और ये सामान कैसे भिजवाया जाएगा, इसका क्या तरीका होगा, ये भी हमको सेंट्रल गवर्नमेंट ही बताएगी। तो कहने का मतलब क्या है, मानिए किसी विदेशी कोर्ट से हमारे भारतीय कोर्ट पे एक रिक्वेस्ट आई कि आप उनके बिहाफ पे कोई सर्च करो, सर्च वारंट उन्होंने भेजा है किसी जगह के बारे में, या कोई सम्मन जारी किया है किसी चीज के लिए। अब वो सर्च करी गई या वो सम्मन जारी किया गया और उसके रेस्पॉन्स में वो चीज मिली, कोई भी चीज मिली, तो अब उस चीज को भी तो भिजवाना पड़ेगा उस कोर्ट के सामने जिससे वो अपनी प्रक्रिया को पूरा करे। तो उस चीज को वापस भिजवाया जाएगा उसी कोर्ट के सामने जिसने भी उस सम्मन या सर्च वारंट को जारी किया था। और क्या प्रक्रिया फॉलो की जाएगी, वही जो सेंट्रल गवर्नमेंट बताएगी इस बारे में।
ठीक है? तो ये है बच्चे हमारा सेक्शन 105 जिसको आपको दो भागों में पढ़ना है। पहला भाग जहाँ पे कोर्ट दूसरे कोर्ट की सहायता लेने की कोशिश कर रहा है, चाहे वो दूसरा कोर्ट भारत में हो, चाहे भारत के बाहर हो। और दूसरी स्थिति जहाँ पे कोर्ट से सहायता ली जा रही है, ऐसे कोर्ट के द्वारा, चाहे वो भारत में हो, चाहे भारत से बाहर और आखिरी स्थिति, जो आखिरी सबसे महत्वपूर्ण बात है कि अगर कोई सर्च वारंट है या किसी चीज़ के बारे में सम्मन जारी किया गया है, किसी विदेशी कोर्ट के द्वारा, जिस देश से हमारी संधि है तो उस सामान को जो भी उसके कॉन्सिक्वेंस में आएगा, उसको भी वापस भिजवाना पड़ेगा और वही प्रक्रिया फॉलो होगी जो भी हमारी केंद्रीय सरकार बताती है। क्या सेक्शन 105 हम सभी बच्चे समझ पा रहे हैं बच्चे? क्लियर है?
Yes, sir.
Yes sir.
अच्छा अब मुझे बताओ, क्या हुआ बच्चे?
बहुत बल्कि सेक्शन है सर।
सर एक बार शॉर्ट रिवाइज करवा दीजिए।
बहुत ज़्यादा बल्कि सेक्शन है सर।
हाँ लेंदी सेक्शन है वही बच्चे तीन बात अभी रिवाइज ही तो करा रहा था। ये तीन बातें हैं टोटल जब आपको सहायता चाहिए तो आप दूसरा कोर्ट है, भारतीय कोर्ट है, आप सहायता ले सकते हो वारंट को एग्जीक्यूट कराने के लिए, सम्मन को एग्जीक्यूट कराने के लिए। अगर वो विदेशी कोर्ट है और अगर उसके साथ संधि है हमारी केंद्रीय सरकार की, उससे भी सहायता ले सकते हो। अगर कोई कोर्ट सहायता मांग रहा है, अगर वो भारतीय कोर्ट है तो तो बहुत अच्छा है, और अगर विदेशी कोर्ट है जिसके साथ संधि है तो आपको सहायता भी करनी पड़ेगी, और अगर कोई सामान है तो सामान को वापस भेजाना पड़ेगा। अब ऐसे कंक्लूड करते हैं तो कितना कितना आसान सा लगता है कि कितनी छोटी सी बात है। पर हाँ जी बच्चे।
सर सर अगर कोई वारंट इशू किया है और अगर वो किसी पर्सन से रिलेटेड है और अगर वो पर्सन मिल जाता है तो उससे रिलेटेड क्या होगा?
हाँ एक ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि अगर वो व्यक्तिगत वारंट हुआ, अब हमने चीज़ के बारे में तो समझ लिया कि किसी चीज़ के बारे में तो उसको भिजवा देंगे। व्यक्तिगत वारंट की बात अभी आगे आएगी बच्चे। अभी हम 105 से जब शुरुआत करेंगे, तब चीज़ों की भी बात आएगी और उसकी भी बात आएगी। ठीक है?
सर सर
सर।
जी जी।
इधर वो जो कुल अ, कुलभूषण यादव वो जो था वो जो वाला जो केस था इंटरनेशनल वाला वो इसमें आता है क्या हंड्रेड एंड फाइव में या वो आईसीजे का मामला हो जाता है?
वो वो अलग मामला है बच्चे, वो उसमें यहाँ वाली बात लगना थोड़ा सा मुश्किल है।
ओके।
थोड़े से दाव पेच उसमें ज़्यादा है।
Sir, sir, 105 only says things, sir.
ji.
Right, sir?
Ji.
Only things.
Sir कुलभूषण जाधव वाले के लिए तो कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट होना चाहिए ना बट पाकिस्तान के साथ तो ऐसा कुछ कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट है नहीं तो।
हाँ। हाँ। देखो उसमें काफ़ी वो का, एक तो वो सबसे बड़ी बात है वो एक डोमेस्टिक मैटर ना रह के इंटरनेशनल मैटर हो गया। एक बार जब आईसीजे के पास डिस्प्यूट चला गया तो वहाँ पे सीआरपीसी का लागू होना ना लागू होना वो थोड़ी सी अलग बात है। चलो उसको कभी सेपरेटली डिस्कस करेंगे क्योंकि हमारा कहीं और चला जाएगा बट उसे उसे अभी उस टेक्स्ट कॉन्टेक्स्ट में पढ़ने की कोशिश मत करो।
ठीक है?
तो सर ये जो हंड्रेड फाइव में जो कोर्ट्स आपस में टाई अप करते हैं जो बाहर के कोर्ट्स और अपने इंडिया के कोर्ट्स ये उन्हीं कंट्री के कोर्ट्स हो सकते हैं ना जिनके साथ एक पीस ट्रीटी है।
हम्म। हम्म। हाँ। पीस ट्रीटी नहीं, एक ये स्पेसिफिक ट्रीटी होती है जिसमें स्पेसिफिकली इसी बात इसी बात का ज़िक्र होता है कि हम कैसे करेंगे, कैसे हम एक दूसरे के साथ कोऑपरेट कर सकते हैं इनटू दी लीगल प्रोसीडिंग्स तो उसके बारे में होनी चाहिए।
ओके ओके।
चलो, अब बच्चे हाँ हाँ जी बच्चे।
सर सर अगर कोई ऑफेंस हुआ है और उस ऑफेंस में बहुत सारे ऑफेंस हैं और जैसे चार ऑफेंस हैं किसी एक ऑफेंस के अंदर उसमें से दो ऑफेंस के लिए किसी और कोर्ट में प्रोसीडिंग चल रही है और दो ऑफेंस के लिए किसी और कोर्ट में प्रोसीडिंग चल रही है तो इस कंडीशन में क्या होगा?
हाँ हाँ हम्म हम्म
मतलब अलग अलग ही प्रोसीडिंग चलेगी कि इसको एक जगह लाया जा सकता है?
बच्चे प्रोसीडिंग्स का सम्मन और वारंट से क्या लेना देना है? यहाँ बात जो हो रही है, बात हो रही है सम्मन और वारंट की। यहाँ प्रोसीडिंग कहाँ चल रही है, कहाँ का जुरिस्डिक्शन बन रहा है, वो सारी बातें नहीं है। यहाँ पे स्थिति बस ऐसी है कि जो भी कोर्ट वारंट इशू कर रहा है या सम्मन जारी कर रहा है, वो उसकी लोकल लिमिट से बाहर एग्जीक्यूट होना है या फिर बाहर उसकी सर्विस होनी है। ये जो बाहर है, अगर ये भारत में ही है तो तो उस कोर्ट को भेज दो जिसकी भी लोकल लिमिट्स में वो जगह जा रही है। और अगर विदेश में है तो देखो कि उसके साथ आपकी संधि है या नहीं। अगर संधि है तो उस कोर्ट के पास भेज दो जिसकी भी लोकल लिमिट्स में उस चीज़ का एग्जीक्यूशन होना। सिंपल सी बात है। यहाँ पे प्रोसीडिंग्स वगैरह और किसकी जुरिस्डिक्शन बनती है, किसका नहीं बनती, वो सारी बातें नहीं आएँगी। यहाँ पे केवल एक ऐसे कोर्ट के द्वारा एग्जीक्यूशन की रिक्वेस्ट हो रही है या रिक्वेस्ट आ रही है जिसकी लोकल लिमिट से बाहर है उसका एग्जीक्यूशन। बस, बहुत सिंपल सी सिचुएशन।
Okay sir.
अब इसी, अब देखो क्या होगा, कुछ पॉइंट्स हैं बच्चे वो थोड़े रिपीटेटिव हैं। रिपीटेटिव क्यों होंगे? क्योंकि ये सेक्शन 105 जिसको हमने अभी पढ़ा है, ये पहले से सीआरपीसी में एग्जिस्ट करता है और अब जो हम पढ़ने में जा रहे हैं सेक्शन 105 ए से लेके एल तक, ये बच्चे अमेंडमेंट का कॉन्सिक्वेंस है, अमेंडमेंट के तहत आया, 1994 के तहत आया। तो एक दो बातें हैं जो रिपीट भी मारेंगी, पर परेशान नहीं होना है, थोड़ा सा पेशेंस रखना है। देखो बच्चे सीआरपीसी क्लासेस थोड़ी सी मतलब वर्टिकल हो जाती है, वर्टिकल इन द सेंस थोड़ी सी खड़ी खड़ी हो जाती है, क्योंकि by and by by and by by and by by and by आपके ऊपर प्रोविजंस थ्रो होंगे, ठीक है, कंटिन्यूअसली थ्रो होंगे। और एग्जामिनेशंस का भी पैटर्न मोर और लेस यही रहता है कि आपको भी एग्जामिनेशंस में ही इन्हीं प्रोविजंस को थ्रो करना है। इसलिए यहाँ पे सबसे ज्यादा जरूरत होती है कि आप थोड़ा सा अपना पेशेंस रखें, क्योंकि क्यों होता है, क्योंकि सीआरपीसी एक ऐसी चीज है जिसमें अगर आपने सीक्वेंस, इस बात को मैं बार बार बोल रहा हूं, सीआरपीसी में सबसे महत्वपूर्ण बात जो है, वो है अपने दिमाग में सीक्वेंस को एस्टेब्लिश करना चीज़ों का। भले ही आप एक बार को स्पेसिफिकली भूल जाओ कि ये बात सबसेक्शन वन में थी, टू में थी, थ्री में थी, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पर अगर आपको उसकी सीक्वेंसिंग याद है, उसका लॉजिकल रिलेशनशिप याद है, तो वो बड़ा आसान हो जाता है प्रक्रिया, बड़ा बड़ा ही एकदम इजी हो जाता है, क्योंकि सीआरपीसी के अंदर चीज़ें कठिन नहीं है, कठिन है बस उसका सीक्वेंस याद रखना। और ये बात मैं अभी क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अब हम लगातार एक जैसे सेक्शंस पढ़ें, लगातार by and by by and by एक जैसे एक जैसे सेक्शंस आएँगे। 105 ए से लेके एल तक पूरी की पूरी बच्चे इसी चीज़ के बारे में बात है कि हम इंटरनेशनल कोर्ट से कैसे इंटरेक्ट करेंगे। इंटरनेशनल कोर्ट्स मींस ऐसे कोर्ट से जो दूसरे देश में, उनसे कैसे इंटरेक्शन होगा, क्या-क्या परिस्थितियाँ होंगी। तो थोड़ा सा पेशेंस रखना और अपने दिमाग में अपने साथ ही साथ नोट्स तो बना रहे हो, वेरी गुड, बट दिमाग में साथ ही साथ एक स्ट्रक्चर को बनाते हुए चलना, ठीक है। और बहुत ध्यान से सुनना, अगर बोरिंग लगे तो भी उसको बहुत ध्यान से सुनना, क्योंकि वो यहाँ पे जाना बड़ा ज़रूरी है। तो देखो, सबसे पहला सेक्शन, जो सबसे पहला सेक्शन है हमारे इस चैप्टर सेवन ए का, वो है सेक्शन 105 ए। और ये बड़ा इजी है, ये केवल डेफिनेशंस प्रोवाइड कराता है। ये अपने आप में ही एक छोटा सा चैप्टर है, छोटा सा कोड है। इसने सब चीजों के बारे में बात कर लिया है, जिन भी चीजों की जरूरत पड़ेगी जब भी हमको इंटरेक्ट करना पड़ेगा किसी भी ऐसे कोर्ट के साथ जो हमारे देश में ना हो के विदेश में है, तो हर चीज हर चीज का जवाब दिया गया है इन्हीं कुछ सेक्शंस के अंदर। तो शुरुआत होती है डेफिनेशन से। बच्चे, एक ऐसी स्टेट, एक ऐसी कंट्री जिसके साथ हमारा रिलेशनशिप है, उसको बुलाने के लिए हम जो शब्द इस्तेमाल करते हैं वो करते हैं कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट। क्या करते हैं? कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट। और इसका मतलब होता है कि कोई भी ऐसी कंट्री, कोई भी एक ऐसा देश या कोई भी ऐसी जगह जो है तो भारत से बाहर, पर जिसके साथ हमारा अरेंजमेंट है, हमारा अरेंजमेंट है मतलब हमारी अंडरस्टैंडिंग है, और हमारी अंडरस्टैंडिंग का होने का मतलब क्या है? सेंट्रल गवर्नमेंट की अंडरस्टैंडिंग है। सेंट्रल गवर्नमेंट की अंडरस्टैंडिंग है उस देश की गवर्नमेंट के साथ। किसके तहत? एक ट्रीटी के तहत। तो जब भी आप ये कॉन्ट्रैक्टिंग शब्द लिखा हुआ देखोगे, कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट शब्द लिखा हुआ देखोगे, हिंदी में तो काफी एक्सप्लिसिट है, संविदाकारी राज्य। यहाँ पे हम ऐसी ऐसी कंट्री की बात कर रहे हैं जिसके साथ, एक लाइन में बोलूं तो एक ऐसी कंट्री के साथ बारे में बात कर रहे हैं जिसके साथ हमारी संधि है वारंट्स और सम्मन्स के बारे में। बस बस इतना सा बात है अगर।
दूसरी जो इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, वो है शब्द आइडेंटिफाइंग, क्योंकि इस शब्द का भी बार बार इस्तेमाल होगा। इसका मतलब यह है, इसके अंदर क्या क्या चीज़ें आती हैं? इसके अंदर आती है एस्टेब्लिशमेंट ऑफ़ ए प्रूफ, किसी भी चीज़ को सिद्ध करना। और किस चीज़ को सिद्ध करना? स्पेसिफिकली कि कोई भी प्रॉपर्टी जो है वो डेराइव हुई थी, मतलब आई थी या फिर इस्तेमाल की गई थी। ध्यान से सुनना बच्चे, किसी भी अपराध के कमीशन में, किसी भी अपराध के होने में, बहुत स्पेसिफिक मतलब है। जब भी आप इस शब्द आइडेंटिफाइंग को समझोगे, यहाँ पे जो इशारा होगा वो ये होगा कि यहाँ पे बात हो रही है किसी चीज़ को साबित करने के बारे में कि कोई भी ऐसी प्रॉपर्टी है जिसको किसी भी अपराध को करने में इस्तेमाल किया गया है या उसके परिणाम स्वरूप प्राप्त किया गया है। ठीक है? तो establishment of proof, property and relation to an offence, तीन चीज़ें। साबित करना, प्रॉपर्टी और उसका संबंध किसी अपराध से। ये तीन शब्दों को याद रखना जब बात आएगी इस डेफिनेशन। कभी कभार इसको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में पूछ लेते हैं, इसलिए मैं, मैंने आपको उसको अलग अलग करके बताया है। अगली जो डेफिनेशन है बड़ा सिंपल है, बड़ा सीधा है, इसे तो मुझे लग रहा है आपको बताना भी नहीं पड़ेगा। इसमें बात हो रही है प्रोसीड्स ऑफ़ क्राइम, अपराध के आगम। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कोई भी ऐसी प्रॉपर्टी जो डेराइव करी गई है या फिर ऑब्टेन करी गई है सीधी तरीके से या फिर इनडायरेक्टली किसी भी ऐसे व्यक्ति के द्वारा जिसने कोई भी क्रिमिनल एक्टिविटी की है, या तो वो प्रॉपर्टी खुद ही हो जिसको उसने उस क्रिमिनल एक्टिविटी के तहत प्राप्त किया है, या फिर अगर उसे बेच दिया है या डिस्पोज ऑफ़ कर दिया है तो उसके बदले जो भी पैसा आया है वो हो। तो जब भी हम ये प्रोसीड्स ऑफ़ ए क्राइम शब्द इस्तेमाल करते हैं, मतलब किसी अपराध से प्राप्त हुआ फ़ायदा, किसी भी अपराध से प्राप्त हुई कोई भी चीज़, उसको बोलते हैं क्या? प्रोसीड्स ऑफ़ क्राइम। ठीक है?
अगली तो बच्चे प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी शब्द, प्रॉपर्टी का मतलब क्या है? कोई भी ऐसी एसेट्स, चाहे वो कुछ कैसे भी नेचर हो उसका, चाहे वो कॉर्पोरियल हो, चाहे वो इनकॉर्पोरियल हो, चाहे वो मूवेबल हो, चाहे वो इमूवेबल हो, चाहे वो टेंजिबल हो, इंटेंजिबल, मतलब कैसी भी प्रॉपर्टी हो जो मूव हो सकती हो चाहे ना हो सकती हो, जिसे चाहे छू सकते हो चाहे ना छू सकते हो, कोई भी ऐसी प्रॉपर्टी हो, या फिर कोई भी एक ऐसा डॉक्यूमेंट हो जिससे किसी भी व्यक्ति का कोई भी अधिकार किसी भी चीज के ऊपर स्थापित होता हो, सेल डीड दिखाता है कि कोई व्यक्ति इसका मालिक है, किस कोई भी ऐसा दस्तावेज हो जो किसी व्यक्ति का किसी भी चीज के ऊपर अधिकार या किसी भी तरीके का इंटरेस्ट दिखा रहा है, जिस चीज को डेराइव किया गया है मतलब प्राप्त किया गया है या फिर इस्तेमाल किया गया है किसी भी अपराध को करने में, ठीक है। तो जब भी हम ये प्रॉपर्टी शब्द इस्तेमाल करेंगे, यहाँ पे हमारा मतलब क्या होगा? कोई भी ऐसी प्रॉपर्टी, चाहे उसका कुछ भी नेचर हो, मूवेबल, इमूवेबल, टेंजिबल, इंटेंजिबल, या कोई भी एक ऐसा डॉक्यूमेंट जो किसी भी व्यक्ति की कोई भी आधिकारिकता दिखाता हो किसी भी चीज के ऊपर, अगर उस चीज को प्राप्त करने में या उस चीज का इस्तेमाल हुआ है किसी भी ऑफेंस से, किसी भी अपराध से। तो ये जो शब्द हैं जो देखने में बड़े मासूम लग रहे हैं आपको, इनका जो अंडरस्टैंडिंग होगा इस चैप्टर के अंदर वो आपराधिक होगा, ठीक है। तो प्रॉपर्टी को हम इस तरीके से इंटरप्रेट करें। और आखिरी, आखिरी डेफिनेशन है शब्द ट्रेसिंग। ट्रेसिंग भी बड़ा आसान है। ट्रेसिंग का मतलब क्या है? जब भी हम किसी भी प्रॉपर्टी का उसका क्या नेचर है, क्या उसकी प्रकृति है, उसकी क्या सोर्स है, मतलब वो कहाँ से आ रही है, उसका कैसे डिस्पोजिशन होगा, कैसे बेचा जा रहा है, उसका कैसे मूवमेंट होगा, उसका मालिक कौन है, किसका उस पे कंट्रोल है। जब भी हम किसी प्रॉपर्टी के बारे में इनमें से कोई भी जानकारी पता करने की कोशिश करते हैं, उसके लिए शब्द इस्तेमाल होता है क्या? ट्रेसिंग। क्या? ट्रेसिंग।
ट्रेस करना। पर यहाँ पे संबंध किससे है? किसी प्रॉपर्टी से। तो एक बार क्विकली रिवाइज करा रहा हूँ, फटाफट से देख लो। बहुत ज़्यादा घुसने की ज़रूरत नहीं है कि यही पूछ लेंगे या यही लिखना पड़ेगा। अपने दिमाग में अपनी अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करने के लिए इस्तेमाल करो। कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट मतलब एक ऐसा देश जिसके साथ हमारी संधि है। आइडेंटिफाइंग मतलब कोई भी एक ऐसी प्रॉपर्टी जिसको डेराइव किया गया है, मतलब जिसको प्राप्त किया गया है या इस्तेमाल किया गया है किसी भी अपराध के होने में। जब उसके बारे में कोई भी प्रूफ को एस्टेब्लिश करना है, किसी भी चीज़ को सबूत स्थापित करना है, उसको उस प्रक्रिया को बोलते हैं आइडेंटिफाइंग। प्रोसीड्स ऑफ़ क्राइम मतलब किसी भी अपराध को करने से जो भी फ़ायदा होता है उसको बोलते हैं प्रोसीड्स ऑफ़ क्राइम। प्रॉपर्टी कुछ भी हो सकती है, उसका कोई भी नेचर हो सकता है, अगर उसको इस्तेमाल किया गया है या उसको प्राप्त किया गया है किसी भी आपराधिक कार्यवाही से। और ट्रेसिंग मतलब जब भी हम किसी प्रॉपर्टी के बारे में जानकारी निकालते हैं कि उसकी क्या प्रकृति है, क्या स्रोत स्रोत है, उसका मालिक कौन है, उस प्रक्रिया को हम बोलते हैं ट्रेसिंग। तो हमारा ये जो सेक्शन 105 का ए है, ये डेफिनेशंस ही बताता है। पर जो मेन कहानी शुरू होगी, जो बच्ची ने सवाल भी पूछा था मुझसे कि सर चीज़ों के बारे में तो आपने बता दिया कि उनको भेज देंगे, अगर लोग इन्वॉल्व होंगे तो क्या होगा? क्योंकि वारंट और समन तो लोगों के बारे में भी होता है, वहाँ पे क्या प्रक्रिया होगी? इसके बारे में बच्चे जो पहला सेक्शन जो है वो बात करता है, वो है सेक्शन 105 का बी। कौन सा? सेक्शन 105 का बी। ये आखिरी सेक्शन है जो इस क्लास में करेंगे, फिर उसको कंटिन्यू करेंगे बाद में। तो इसको बड़ा ध्यान से देखो, दिमाग थक भी गया है तो उसको ये थोड़ा सा लालच दो, आखिरी सेक्शन है इस क्लास का। यहाँ पे जो बात होगी वो बात होगी असिस्टेंस के बारे में, सहायता के बारे में। किस चीज़ में सहायता ली जा रही है? लोगों को ट्रांसफ़र करने में, लोगों को ट्रांसफ़र करने में। क्या कॉन्टेक्स्ट है? यहाँ पे बोला जा रहा है कि जहाँ पर भी कोई भी कोर्ट, एक ऐसा कोर्ट है जो भारत में है, वो किसी भी क्रिमिनल मैटर से, आपराधिक मामले से जुड़ा हुआ चाहता है कि कोई भी ऐसा वारंट जो किसी व्यक्ति को अरेस्ट करने के लिए है या फिर किसी भी दस्तावेज़ को प्रोड्यूस करने के लिए है या किसी भी चीज़ को प्रोड्यूस करने के लिए है, वो ऐसी जगह पे एग्जीक्यूशन करा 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 जाएगा, उसका एग्जीक्यूशन ऐसी जगह पर होना है जो जगह भारत में नहीं है, बल्कि किसी ऐसे देश में है जिसके साथ हमारी संधि है। मतलब जब भी किसी भारतीय कोर्ट को किसी भी क्रिमिनल मैटर में वारंट इशू करना है किसी भी व्यक्ति के अरेस्ट के बारे में या किसी भी डॉक्यूमेंट या चीज के प्रोडक्शन के बारे में, और वो व्यक्ति या वो चीज जिसके बारे में वो एग्जीक्यूशन होना है, वो जगह भारत में ना होकर किसी ऐसे देश में है जिसके साथ हमारी संधि है, ऐसी स्थिति में ये जो कोर्ट है उस वारंट को भेजेगा उस कोर्ट को या उस जज को या उस मजिस्ट्रेट को जहाँ पे भी उस वारंट का एग्जीक्यूशन किया जाना है। और इसके लिए जो प्रक्रिया फॉलो करी जाएगी वो ऐसी प्रक्रिया होगी जो सेंट्रल गवर्नमेंट बताए। और आमतौर पर प्रैक्टिकली सेंट्रल गवर्नमेंट कोई एक ऐसी संस्था स्थापित करेगी जिसका काम ही ये होगा कि वो इंटरनेशनल वारंट्स को पास ओवर करेंगे। तो हमारा ये जो कोर्ट है जो इस वारंट का एग्जीक्यूशन चाहता है भारत से बाहर किसी ऐसे देश में जिसके साथ हमारी संधि है, तो वो केंद्रीय सरकार की बताई हुई प्रक्रिया को फॉलो करता हुआ उस वारंट को सर्व कर सकता है उस कोर्ट जज या मजिस्ट्रेट को जो उस देश में उस उस स्थान के ऊपर आधिकारिकता रखता है, उसका जुरिस्डिक्शन एग्जिस्ट करता है। और एक बार जब ये वारंट उस कोर्ट के पास पहुँच जाएगा, उस कोर्ट के पास जो विदेश में है, जिसकी लोकल लिमिट्स के अंदर उसको एग्जीक्यूट होना है, उस कोर्ट की ये ज़िम्मेदारी होगी बच्चे, वो बाध्य है, उसकी मर्ज़ी नहीं है कि मना कर दे। अगर हमारा संधि है उस देश के साथ तो वो जो कोर्ट है वो बाध्य होगा कि उस वारंट को एग्जीक्यूट कराएगा ही कराएगा। उसकी ये ज़िम्मेदारी होगी, उसकी मर्ज़ी नहीं होगी, उसकी ज़िम्मेदारी होगी। तो सबसे पहली चीज़, जब भी हमारे भारतीय कोर्ट को ज़रूरत है किसी विदेशी कोर्ट की सहायता की, किसी भी वारंट को किसी व्यक्ति के अरेस्ट के बारे में या किसी चीज़ के बारे में एग्जीक्यूट कराने की, तो वो अगर कोर्ट एक ऐसा कोर्ट है जिसके देश की संधि है हमारे भारतीय सरकार के साथ, तो वो उसका एग्जीक्यूट एग्जीक्यूशन करा के देगा।
ठीक है, ये हो गई जब एक कोर्ट दूसरे कोर्ट की सहायता मांग रहा है। दूसरी परिस्थिति क्या है? दूसरी परिस्थिति कहती है कि अगर कभी भी इन्वेस्टिगेशन करते वक्त या कोई भी इंक्वायरी करते वक्त किसी भी अपराध में एक एप्लीकेशन फ़ाइल करी जाती है और ये जो एप्लीकेशन फ़ाइल की गई है इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के द्वारा फ़ाइल की गई है, मतलब एक ऐसे पुलिस वाले के द्वारा जो उस अपराध में इन्वेस्टिगेशन कर रहा है, और वो एप्लीकेशन फ़ाइल करके क्या कह रहा है? वो कह रहा है कि किसी व्यक्ति की उसे ज़रूरत है जिससे उसे पूछताछ करनी है, और वो जो व्यक्ति है वो एक ऐसी जगह पर है जो भारत में नहीं है पर दूसरे देश में, पर वो जो दूसरा देश है उसके साथ हमारे भारतीय सरकार की संधि है। तो ऐसी स्थिति में वो ये जो एप्लीकेशन, वो ये इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर क्या करेगा, ये अपने कोर्ट के सामने इस एप्लीकेशन को फ़ाइल करेगा। जिस भी कोर्ट का जुरिस्डिक्शन बनता है उस अपराध के ऊपर, उस कोर्ट में एप्लीकेशन फ़ाइल करेगा। और अगर उस कोर्ट को लगता है कि सब कुछ ठीक है, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को सच में ज़रूरत है इस व्यक्ति की इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, अगर कोर्ट सेटिस्फाइड है, ऐसी स्थिति में ये जो कोर्ट है वो उस व्यक्ति के बारे में सम्मन या फिर वारंट जारी कर देगा। और फिर वही प्रक्रिया कि वो सम्मन और वारंट भेजे जाएँगे उस कोर्ट जज मजिस्ट्रेट के पास, उस प्रक्रिया के अनुसार जो सेंट्रल गवर्नमेंट बताएगी। और जब उसके पास पहुँच जाएँगे तो उस कोर्ट और जज जज और मजिस्ट्रेट की ज़िम्मेदारी होगी कि उस सम्मन और वारंट को वो सर्व कराएगा या एग्जीक्यूट कराएगा। तो ये जो दूसरी परिस्थिति है, यहाँ पे क्या हो रहा है, प्रक्रिया वही हो रही है जो पहली परिस्थिति में थी कि कोर्ट सहायता मांग रहा है दूसरे कोर्ट की किसी वारंट को एग्जीक्यूट कराने के लिए। यहाँ पे भी सहायता मांगी जा रही है, पर यहाँ पे ये जो प्रोसीडिंग्स इनिशिएट हुई हैं, यहाँ पे प्रोसीडिंग्स इनिशिएट की गई हैं इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के द्वारा, उस पुलिस ऑफिसर के द्वारा जो उस अपराध में इंक्वायरी कर रहा है, इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। उसको लग रहा है कि उसे किसी व्यक्ति की ज़रूरत है और इसलिए वो कोर्ट के सामने एप्लीकेशन फ़ाइल कर रहा है, और अगर कोर्ट को सबको सही लग रहा है तो वो सम्मन और वारंट जारी कर दे रहा है और उस कोर्ट के सामने भेज दे रहा है। तो ये दो परिस्थिति ऐसी हो गई बच्चे जहाँ पे भारतीय कोर्ट सहायता मांग रहे हैं एक ऐसे कोर्ट की जो भारत में नहीं है और ऐसे देश में है जो जिसके साथ हमारी भारतीय सरकार की संधि है।
अब आती है तीसरी स्थिति। और तीसरी स्थिति क्या है? तीसरी स्थिति ये कह, ये कहती है कि जब भी एक ऐसा कोर्ट जो भारत में है उसे क्रिमिनल मैटर से जुड़ा हुआ कोई भी वारंट रिसीव होता है, रिसीव हो रहा है, उसके पास आ रहा है, भारतीय कोर्ट के पास आ रहा है, उसके पास कोई वारंट आता है किसी व्यक्ति को अरेस्ट करने के लिए या किसी डॉक्यूमेंट को प्रोड्यूस करने के लिए, और वो जो वारंट है किसी एक ऐसे कोर्ट, जज या मजिस्ट्रेट ने इशू किया है जो एक ऐसे देश में है जिसके साथ भारत की संधि है, तो ऐसी स्थिति में ये जो भारतीय कोर्ट है जिसके पास ये सम्मन या वारंट आया है, उसकी ये ज़िम्मेदारी है कि वो उस वारंट को एग्जीक्यूट करा के देगा और वो वही प्रक्रिया फॉलो करेगा और यही मान के चलेगा जैसे कि उसके पास ये जो रिक्वेस्ट आई है वो किसी दूसरे भारतीय कोर्ट से ही आई हो। मतलब कहने का मतलब ये है उसकी ज़िम्मेदारी है कि जिस भी व्यक्ति के बारे में, जिस भी डॉक्यूमेंट के बारे में वो वारंट उसके पास आया है, उसका वो एग्जीक्यूशन करा के देगा। तो मतलब जो ज़िम्मेदारी हम इंपोज कर रहे थे सबसेक्शन वन और टू के अंदर उन विदेशी कोर्टों के ऊपर, वही ज़िम्मेदारी हमारे भारतीय कोर्टों पर भी लागू होती है जब ऐसा वारंट उनके पास आता है, जब उनकी सहायता माँगता है कोई विदेशी कोर्ट। अब आओ चौथी चौथे पॉइंट पे। और चौथा पॉइंट ये कहता है कि जब भी कोई भी व्यक्ति, ध्यान से देखिएगा, जब भी कोई व्यक्ति जिसको भेजा जाना है विदेश, दूसरे देश भेजा जाना है, एक ऐसे देश जिसके साथ हमारी संधि है और जिसके बारे में उस विदेशी कोर्ट ने सबसेक्शन तीन के तहत वारंट जारी किया था कि इसको अरेस्ट करो, पर ये जो व्यक्ति है वो हमारी भारतीय जेल में बंद है। अगर जिस व्यक्ति के बारे में वारंट जारी किया है किसी विदेशी कोर्ट ने, अगर वो भारतीय जेल के अंदर बंद है, अगर वो भारत में प्रिजनर है, अगर ऐसी स्थिति है, तो जो कोर्ट है जिसके पास वो रिक्वेस्ट आई है, या फिर जो केंद्रीय सरकार है, अगर वो चाहे तो उसको भेजते वक्त उस पर ऐसी कंडीशंस लगा सकती है जो उसको ठीक लगती हैं। कहने का मतलब है, अगर कोई एक ऐसा व्यक्ति है जो एक आम व्यक्ति है, मतलब जो प्रिजनर नहीं है इंडिया का, हमारी भारतीय जेलों में बंद नहीं है, तो तो वो एक साधारण स्थिति।
पर अगर जो वारंट आया है विदेशी कोर्ट के द्वारा, वो एक ऐसे व्यक्ति के बारे में है जो पहले से भारतीय जेलों में बंद है, और भारतीय जेलों में बंद है मतलब भारत में उसने कोई अपराध किया है और उसे सजा मिली है, तो भारत का भी गुनहगार है। और ऐसे ही व्यक्ति के खिलाफ वारंट आ गया कि उसने विदेश में भी हो सकता है कोई अपराध किया हो, तो ऐसी सिचुएशन में उस व्यक्ति को ट्रांसफर तो किया जा सकता है, उसमें कोई परेशानी नहीं, पर उसका ट्रांसफर करते वक्त उस पर ऐसी टर्म्स एंड कंडीशंस लगाई जा सकती हैं जो भी कोर्ट को या केंद्रीय सरकार को ठीक लगे उस परिस्थिति। ठीक है, तो कंडीशंस लगाने की जो ताकत है वो तभी आएगी अगर वो जो व्यक्ति है वो भारत में भी एक प्रिजनर हो। ठीक है, और मुझे लग रहा है हाँ, और आखिरी स्थिति, आखिरी बात जिसको हमें याद रखना है सेक्शन 105 बी के अंदर, वो ये है कि जहाँ पर किसी व्यक्ति को ट्रांसफर किया गया है भारत में सबसेक्शन 1 के अनुसार या सबसेक्शन 2 के अनुसार, और ये जो व्यक्ति है जिसको भारत भेजा गया है वो उस देश में जिस देश से उसको भेजा गया है वहाँ पे एक प्रिजनर है, मतलब उसकी जेल में बंद था, तो ऐसी स्थिति में वही वाली बात लागू होगी कि वो जो विदेशी सरकार है या वो जो विदेशी कोर्ट है उसको अधिकार है कि वो कंडीशन लगा सकता है ऐसे व्यक्ति को भारत भेजने में। मानो सबसेक्शन 1 के अंदर या सबसेक्शन 2 के अंदर भारत के किसी कोर्ट ने वारंट जारी किया किसी व्यक्ति के खिलाफ कि वो व्यक्ति विदेश में है, किसी कोर्ट के जुरिस्डिक्शन में, और स्थिति ये निकल के आई कि वो विदेश में भी जेल में बंद था, तो वो जो विदेशी कोर्ट है वो भेज तो देगी उस व्यक्ति को, पर भेजते वक्त वो विदेशी कोर्ट या वो विदेशी सरकार उसके भेजने पर टर्म्स एंड कंडीशन लगा सकती है। तो ये जो टर्म्स एंड कंडीशंस अगर लगाई गई हैं तो ये ज़िम्मेदारी होगी हमारे भारतीय कोर्ट की कि वो ध्यान रखे कि उन कंडीशंस का वायलेशन नहीं होना चाहिए और उन कंडीशंस को मानना ही पड़ेगा भारतीय कोर्ट को, जैसे कि विदेशी कोर्ट को मानना पड़ता अगर भारत का कोई प्रिजनर विदेश भेजा जाता तो। तो कहने का मतलब क्या है, जो हमारा सेक्शन 105 का बी है वो ऐसी ऐसी परिस्थितियों से डील कर रहा है जहाँ पर किसी वारंट के एग्जीक्यूशन के लिए दो सबसेक्शन जो पहले और दूसरे हैं वहाँ पे भारतीय कोर्ट सहायता मांग रहा है किसी विदेशी कोर्ट की उसके एग्जीक्यूशन की। अगर वो विदेशी कोर्ट एक कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट में है तो वो सहायता दी जाएगी। फिर जो सबसेक्शन थ्री है उसके अंदर जो वो जो विदेशी कोर्ट है वो हमारे भारतीय कोर्टों की सहायता मांग रहा है किसी वारंट को एग्जीक्यूशन कराने के लिए, और जो हमारी आखिरी स्थिति है वो ऐसी है कि जो जो हमारी चौथी स्थिति है वो ये है कि अगर कोई एक ऐसा व्यक्ति है जिसको हम भेज रहे हैं किसी वारंट के तहत जो विदेशी कोर्ट के द्वारा जारी किया गया है तो अगर वो व्यक्ति प्रिजनर है इंडिया में तो उसके भेजने पर हम कंडीशंस लगा सकते हैं। और इसी तरीके से अगर किसी व्यक्ति को भेजा गया है भारत में जो उस देश में प्रिजनर था वारंट के तहत तो जो भी कंडीशन उस दूसरी सरकार ने या दूसरे कोर्ट ने लगाई होंगी उसका हमें ध्यान रखना। बस। क्या हम समझ पाए हैं बच्चे? सेक्शन 105 का बी क्लियर है सभी लोगों को?
Yes sir.
Yes sir
Yes sir.
Yes sir.
somewhere this sir sir somewhere this section is related to extradition treaty some to some extent.
Heavy हो गया? हाँ जी बच्चे। To some extent true very true
Sir ये जो एक्सपेंस होगा वो पर्सन को अ, दूसरे कंट्री से लाने और ले जाने का तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट अफोर्ड करेगी लाइक कि
वो सारी बातें डिपेंड करती हैं कि वो जो ट्रीटी हुई है दोनों के बीच में, उसके क्या टर्म्स एंड कंडीशन है, उसके हिसाब से।
thank you sir.
Sir sir यहाँ पे मतलब मैंडेटरी है क्या कोर्ट को मतलब ट्रांसफर करना ही पड़ेगा उस पर्सन को अगर ऐसी ट्रीटी है तो?
हाँ। ये देख हाँ ये जो आपने सवाल पूछा है, ये थोड़ा सा एप्ट है। एप्ट क्यों है? ये एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में पास्ट में थोड़ा सा हिकअप हो रखा है और इसके लिए एक ही आंसर है जो मैं आपको दे सकता हूँ। जब वो ट्रीटी बनाई गई होगी, उस ट्रीटी को बनाते वक्त अगर दोनों देशों ने एक दूसरे को वाध्य किया होगा कि अगर हम वारंट जारी करेंगे तो आपको भेजना ही पड़ेगा, अगर उस ट्रीटी के अंदर बाध्यता है तो तो बाध्य है, भेजना पड़ेगा। पर अगर बाध्यता नहीं है, बाध्यता आमतौर पर नहीं होती है और कुछ ऐसी सिचुएशंस बताई जाती हैं ट्रीटी के अंदर जब भेजना ज़रूरी नहीं होगा। अगर ऐसी कुछ स्थिति है तो देखेंगे कि वैसी कोई स्थिति बन रही है कि भेजा ना जाए, और अगर ऐसा है तो मतलब कहने का मतलब है ये जो पूरा मैटर है वो सारी चीज़ें जिनको डायरेक्टली एंटरटेन नहीं किया है हमने सेक्शन के अंदर, वो पूरी तरीके से रेगुलेट होंगी उस ट्रीटी के अनुसार। और हर देश के साथ हमारी जो सरकार है वो अपने हिसाब से ट्रीटी करती है अपनी पोजीशन के
Sir treaty कब होगी सर?
क्या होगी?
Sir treaty.
कभी भी हो सकती है, जब भी उनको लगे कि ज़रूरी है इस देश के साथ हमको इंटरेक्ट करना, हमें इनके कोर्टों की सहायता की ज़रूरत पड़ सकती है, उन्हें हमारे कोर्टों की सहायता ज़रूरत पड़ सकती है, तो जब भी हमारी केंद्रीय सरकारों को ठीक लगे वो कर सकते हैं ट्रीटी।
सर बिफोर ऑफेंस या सर आफ्टर ऑफेंस?
ट्रीटी होने के बाद ही किसी स्टेट को हम कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट बोलेंगे, जो मैंने आपको डेफिनेशन पढ़ाई थी, और तभी ये सारे प्रावधान लागू होंगे।
सर कोई ऑफेंस पहले हुआ है ट्रीटी बाद में हुई हो।
तो देखना पड़ेगा कि वो ट्रीटी जो है वो रेट्रोस्पेक्टिव है या प्रोस्पेक्टिव है, मतलब क्या उस ट्रीटी को उस तारीख के बाद लागू करना था या पहले से लागू करना।
सर अगर हम उनसे भेज नहीं रहे हैं तो फिर उस पर्सन के साथ क्या करेंगे?
भेज नहीं रहे हैं तो क्या करेंगे, मतलब किस किस पर्सन को नहीं भेज रहे हैं?
जैसे हम हम अगर वो प्रिजनर है और दूसरी कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट में, पर हमारी ट्रीटी ऐसी नहीं है कि हमें उसे भेजना कंपलसरी है, तो फिर क्या?
हाँ। हाँ हाँ, तो हमारी जेल में ही रहेगा वो, हमारी जेल में रहेगा, बंद रहेगा, मतलब जो उसकी स्थिति थी वही बनी रहेगी, कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
अगर वो हमारी स्टेट में प्रिजनर नहीं है तो हम तो सिर्फ वारंट एग्जीक्यूट कर रहे थे ना, वो वहाँ प्रिजनर।
हाँ देखो, उसका उसको हम चाहें तो कस्टडी में भी ले सकते हैं, अपनी कस्टडी में भी रख सकते हैं, और उसे भेजना अगर जरूरी नहीं है तो उसको देख देखेंगे कि किस अपराध के बारे में बात हो रही है। नजर बंद नाम की भी एक चीज होती है कि किसी को अपनी नजर में रखते हैं, भले ही उसको स्पेसिफिकली प्रिजन में नहीं रखते, पर अगर आप थोड़ा सा विजय माल्या का केस फॉलो अप करो, कुछ कुछ इसी चीज के बारे में आपको काफी चीजें पता चलेंगी अभी जो स्थिति हो रही है।
दैट हाउस अरेस्ट.
हाँ, हाउस अरेस्ट, तो उसको सीधी तरीके से अरेस्ट भी नहीं करते। अगर सीधी तरीके से अरेस्ट करेंगे तो वो ये लोग कहने लगते हैं कि हमारे फंडामेंटल राइट्स वायलेट हो रहे हैं क्योंकि हमने भारतीय कोई कानून वायलेट नहीं किया है, इसलिए उनको हाउस अरेस्ट कर लेते हैं। हाउस अरेस्ट का मतलब होता है कि वो कर सकते हैं सब कुछ, बस पुलिस उन पर नजर रखे। ठीक है,
Sir कोई भी ट्रीटी सपोज नहीं हुआ लेकिन हम चाहते हैं कि अमेरिका से एक प्रिजनर को इंडिया
अगर कोई ट्रीटी नहीं है बच्चे तो जो सेक्शंस हम पढ़ रहे हैं वो लागू होते ही नहीं है, तो वो सवाल ही नहीं उठे।
ओके सर.
ठीक है, हाँ जी बच्चे,
अच्छा सर, कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं सर कि सेंट्रल गवर्नमेंट का सबसे बड़ा रोल है यहाँ पे, उसका डिस्क्रिशनरी पावर हो सकता है सर इस जगह पे, अगर वो चाहे तो।
इंटरनेशनल लॉ के अंदर पूरी तरीके से एब्सोल्युटली सेंट्रल गवर्नमेंट का ये रोल होता है और किसी का कोई लेना देना नहीं।
क्योंकि सर कहीं ना कहीं अगर सोवरेनिटी पे बात उठे तो फिर तो this is not absolute in nature.
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और हर एक ट्रीटी को करते वक्त हर चीज का ख्याल रखा जाता है, आसान प्रक्रिया नहीं है, हजारों बैठकें होती हैं तब जाके एक ट्रीटी बनती है जिसमें हर चीज के बारे में प्रोविजन होता है। चलो फिर चलें बच्चे, 9 बजे मिलते हैं।
Yes sir, understood.
चलो बाय बाय बच्चे, हम लोग
Yes sir, thank you sir, बहुत इंटरेस्टिंग
Sir thank you sir.
कंटिन्यू करेंगे
है।
Bye sir.
105 सी से कंटिन्यू करेंगे, तो अभी रिलैक्स करना आधे घंटे, ठीक है? चलो okay, bye bye.
Thank you sir.